हाय स्टूडेंट्स, आपका नर्सिंग बेसिक एजुकेशन चैनल पर स्वागत है। मैं हूं आफरीन खातून और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, हम लोगों ने उस दिन पहले पढ़ा था सेल, फिर सेल के कंपोनेंट्स पढ़े थे कि सेल का जो कंपोनेंट्स है वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म और ऑर्गेनल्स होता है। तो हमारा जो आज का टॉपिक है वो है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या होता है, ठीक है। जैसा कि मैंने उस दिन ये वाला स्ट्रक्चर दिखाया था कि जो ये हमारा पूरा सेल होता है और सेल का जो आउटर कवर होता है, जो आउटर लेयर होता है, ये वाला हम देख सकते हैं, जो सेल को पूरे चारों तरफ से क्या किया जाता है, सराउंड किया रहता है, कवर किया रहता है, ठीक है। तो वो होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो हम लोग इसके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका दूसरा नाम क्या कह सकते हैं, इसे सेल मेम्ब्रेन भी कहते हैं, ठीक है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। तो इसके दो नाम हो गए, ठीक है। तो अब आता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन। तो आप मान सकते हो कि ये हमारा क्या हुआ, सेल हुआ, ठीक है, ये पूरा क्या हुआ, सेल हुआ। तो जो इसका आउटर कवर है वो होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक है, मेम्ब्रेन। तो जो इसके बाहर सेल के अंदर एक फ्लूइड होता है, ठीक है, जिसे कहते हैं, जैसे आईसीएफ कहते हैं, इंट्रा सेलुलर फ्लूइड। और इसके जो बाहर सेल के जो बाहर फ्लूइड होते हैं उसे क्या कहते हैं, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड। तो दोनों फ्लूइड को एक्सचेंज करने का काम कौन कर रहा है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन करता है, ठीक है। तो जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है ये एक सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन भी है। क्या है, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, मतलब अर्ध पारगम्य मेम्ब्रेन है, ठीक है। सारे मॉलिक्यूल्स को वो पास होने नहीं देता है, नहीं अंदर से बाहर और बाहर से अंदर आने देता है। कुछ ही मॉलिक्यूल्स होते हैं जिन्हें अंदर आने देता है या जिन्हें बाहर जाने देता है। इसका नाम है, आप देख सकते हैं, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। क्या होता है ये, semi permeable membrane, permeable membrane होता है, ठीक है। तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन में क्या होता है, जो लार्ज प्रोटीन, जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, जो लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे कि क्या हुआ, प्रोटीन, तो प्रोटीन लार्ज होता है तो इसे ये एंटर करने नहीं देता है अपने अंदर, ठीक है। और जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं उन्हें ही सिर्फ क्या करते हैं, अपने अंदर आने देता है, अपने अंदर एंटर करने देता है। तो जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे कि क्या हुआ, आयन्स होते हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है, लार्ज मॉलिक्यूल्स को लार्ज मॉलिक्यूल्स का एक्सचेंज नहीं होता है, बल्कि जो छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका एक्सचेंज होता है, उन्हें ही एंटर करने देता है, उन्हें ही परमिट करता है। परमिएबल मतलब ही क्या होता है, परमिट करता है अपने अंदर, और सेमी मीन्स आधा, तो कुछ चीज़ों को परमिट करता है और कुछ चीज़ों को परमिट नहीं करता है, अपने अंदर नहीं आने देता है मेम्ब्रेन, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन। इतना क्लियर है आपको कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है वो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन होता है, और इसके अंदर क्या जो फ्लूइड्स होते हैं, इंट्रासेलुलर फ्लूइड्स होते हैं और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड्स होते हैं जो इसके बाहर होते हैं, वो दोनों में क्या करते हैं, आपस में एक्सचेंज करते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं कि कंपोजिशन क्या होता है, ठीक है, जो सेल मेम्ब्रेन है या जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसका कंपोजिशन क्या होता है। तो यहाँ पे लिखते हैं कंपोजिशन ऑफ सेल मेम्ब्रेन, कि सेल मेम्ब्रेन किस चीज़ से मिलके बना होता है, ठीक है। तो ये भी आपको इस चीज़ को भी एग्जाम में लिखना पड़ेगा कि सेल मेम्ब्रेन के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, कंपोजिशन क्या होते हैं, ठीक है। तो सेल मेम्ब्रेन जो होता है, ये वाला जो लेयर है, इसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। इसके अंदर होता है प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स। जो प्रोटीन होता है वो पचपन परसेंट होता है, fifty five percent, forty percent आपका लिपिड हो गया और कार्बोहाइड्रेट फाइव परसेंट होता है, ठीक है। फिर लिपिड को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है, तो इधर आ जाएगा फॉस्फोलिपिड, फॉस्फोलिपिड और कोलेस्ट्रॉल, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, कंपोजिशन। तो आपको ये लिखना पड़ेगा कि सेल मेम्ब्रेन का कंपोजिशन क्या है, ठीक है। जब पहली बार सेल मेम्ब्रेन को एग्जामिन किया गया, ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से, किस चीज़ से, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से एग्जामिन किया गया, ठीक है, तो इसका जो ये seven point nine, sorry, seven point five nanometre thick इसकी साइज दिखा, ठीक है। और जब पहली बार इसको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखा गया तो इसका जो अपीयरेंस था वो ट्राई लैमिनर अपीयरेंस था, ट्राई लैमिनर अपीयरेंस, ठीक है। आप इमेजिन कर सकते हैं ट्राई, ठीक है, मतलब तीन सतह, तीन सतहों की तरह ये अपीयर हुआ, उन्हें दिखाई दिया जब पहली बार इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से इसको एग्जामिन किया गया, गया तो, ठीक है। और आप ऐसे मान लीजिए या थ्री लेयर्स भी मान सकते हैं, या ऐसे भी आप ट्रायंगुलर शेप में एक मान सकते हैं, थ्री लेयर्स, ठीक है। और इसमें क्या था, जब इसको एग्जामिन किया गया तो उसके बीच बीच में क्या लिपिड्स पाए गए, ठीक है, लिपिड।
लिपिड के मॉलिक्यूल्स थे। जब इन्हें पहली बार इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से एग्जामिन किया गया तो इसका अपीयरेंस क्या था? ट्राइलैमिनर अपीयरेंस और 7.5 नैनोमीटर थिक था जो सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। और इसका फंक्शन क्या होता है? सेल मेम्ब्रेन का जो फंक्शन होता है, इसका काम होता है ट्रांसपोर्टेशंस का, ठीक है, सब्सटेंस को ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है। और जो सेल मेम्ब्रेन होता है वो प्रोटीन की लेयर होती है। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा है जो प्रोटीन है वो 55% है इसका, तो ज़्यादा अमाउंट किसका है? प्रोटीन का है। तो जो सेल मेम्ब्रेन है वो प्रोटीन लेयर की बनी होती है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं, ठीक है, सेल मेम्ब्रेन प्रोटीन लेयर की होती है, ठीक है। और इसका फंक्शन क्या होता है? तो फंक्शन, फंक्शन में लिख सकते हैं ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट, ठीक है। तो सब्सटेंस को क्या करती है ये? ट्रांसपोर्ट करती है। कौन? सेल मेम्ब्रेन, जो आउटर कवर होता है, जो सेल को कवर किया रहता है, जो मेम्ब्रेन होता है उसे प्लाज्मा मेम्ब्रेन या सेल मेम्ब्रेन कहते हैं, ठीक है। और इसका इसके अंदर क्या होता है? आईसीएफ होता है, और इसके जो बाहर की जो सेल के बाहर होता है वो ईसीएफ होता है। दोनों क्या करते हैं? एक्सचेंज करना, सब्सटेंस का ट्रांसपोर्टेशन करना, ठीक है। और ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, सिर्फ लार्ज मॉलिक्यूल्स को ही अपने अंदर एंटर करने, सॉरी लार्ज मॉलिक्यूल्स को क्या एंटर करने नहीं देता है, सिर्फ स्मॉल मॉलिक्यूल्स को ही ये एंटर करने देता है, ठीक है। अपने अंदर परमिट करता है छोटे मॉलिक्यूल्स, जैसे कि आयंस वगैरह होते हैं, जिन्हें ये परमिट करता है, अपने अंदर आने देता है, ठीक है। कंपोजिशन में हम लोगों ने क्या पढ़ा कि प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट्स का बना होता है। प्रोटीन 55% होते हैं, लिपिड 40% और कार्बोहाइड्रेट्स 5% होता है, ठीक है। लिपिड में फॉस्फोलिपिड और कोलेस्ट्रॉल भी होता है। और यहाँ पे पढ़ा जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से एग्जामिन किया गया, ठीक है, इसका ट्राइलैमिनर अपीयरेंस था, 7.5 नैनोमीटर थिक इसकी क्या थी, थिकनेस थी। और जो अपीयरेंस जो दिखा था ट्राइलैमिनर, उसके अंदर क्या थे, जो लिपिड के मेम्ब्रेन थे, ठीक है। और सेल मेम्ब्रेन जो होता है प्रोटीन लेयर का होता है, और इसका फंक्शन क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन करना, ट्रांसपोर्ट करना सब्सटेंस को, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे न्यूक्लियस।